वाहिगुरुजी का खालसा वाहिगुरुजी की फते साखी गुर्नानक देवजी दा पाई लेहना जी नू मिलना अते उनादी पार्क पाई लेहना जी देवी पाक्दसान हर साल जम्मू लागे वैशनो देवी दे दर्शनानो पिता जी नाड जाया कर देसान पिता जी सांग दे मुखी सान, तेहुन ओवी मुखी बाण के कामनों नी बौंदे रहे। एक पारी आपनी तर्म पुआ विराई जीनू खडूर साब मिलन लई आए, ता सवेरे अमर्त वेले पाई जूद जी दे मुखों, जित सेविय सुख पाईए, सो साहिब सदा समाल लिये, जित कीता पाईए आपना, साकाल बुरी क्यों काल लिये, पौडी सुने, ता गुर्नानक देव जी दे, दर्शना दी, तांग उठी, उस साल देवी दे दर्शन नू जान देयां, आप सांग दा साथ शट के, करतार पु अस्चर्ज खेड हो गई, कोडे चड़े ही, जिस व्यक्ति कोडों, गुर्नानक देव जी दा कर पुछया, ओ गुरु साहिब ही साना, गुर्नानक देव जी, कोडे दी लगाउं पड़के, आपने ही डेरे ते, आए, फिर मंजे दे बैठके, दर्शन दिते, पाई लेहना जी, दा एक रंग आवे, ते दुजा जावे, के बड़ी अवग्या हो गई, गुर्नानक देव जी ने, उस दी ए दशा, देख पुछ लेया, पुर्खा, तेरा की ना है, उना केहा, मेरा ना लेहना है, ता आप जी ने केहा, लेहना दा पाब है, लेहना, तुसी लेहन वाल ते मैं दीन वाला, फिर लेन वाले ता आवदे ही कोडियां ते चड़की हन, दर्शन करके मन नो शांती मिली, उत्थे कर तारपुर रहन दा मन बना लेया, एक अटना पंदरा सो बत्ती इस वी दी है, पाई दासु जी, ते बिब्बी अमरो जी दा, जनम हो चुका सी, जद जथा वापस आया, ता जो किसे दे मान विच आया, माता खीवी जीनू कही गया, कोई आखता, तेरा पती तीरा साथ शड करतारी हो गयाई, किसे आख्या, लेहना करतार पुर ही, नानक तपे पास रहन पे आई, सांग नू जवाव दे दित्तासु, पर कुज दिना अते सारा कम काज, पर नेवे नू सौंप के वापस करतार पुर जान लगे, ता उना लोन दे एक खिटी सिर्थे चुक लई, ते ता रमशाला माता सु लखनी दे चरना ते आन रखी, जो दो गुरु नानक देव जी दा पता उना पुच्या, ता माता जी ने कहा, क्यो खेत जानों गय होई हान, उत्थे पुच्ये ता देख्या के गुरु नानक देव जी का काट रहान, आप जी भी कट्रन रगे, खेती कदे कीती नहीं सी, सो का नाल ता आनवी पटे जान, महाराज मुस्क्रोंदे रहे, का दियां दो पंड़ा त्यार हो गई ना, एक गुरु ना जानक देव जी ने आप उठा लई, ते दूजी पाई लहना जी ने, जदो कार पुझे ता माता सुलखनी जी कहन लगे के कुझता देख्या करो, जो भी आप पास आमदा है, तिस्दा तुसी एही हाल कर दे हो, एता अग्ये ही पार चुक के पिंडों आयसान, बाब्बे ज जी ने बचन दिता, इनके सर पर गठडी कास की नहीं दिती, सु आहे दीन दुनिया का शतर दिया है, और कपड़े उपर चाला नहीं केसर पड़या है, एवड़ा पगवान पुर्ख है, पाई लेहना जी, पहली पार्क विछ पूरे उत्रे किर्त ही केसर है, लोंडी खिट सिर्थे चुकंदा पावसी के ओहन अग्यतों कोई विस्वास जाई नहीं गवावन की, ओना सत्ता साला विच जो साखियां करतारपुर होईना ओ गोहनार पड़नवालियां हान, जिगर आउधा है के एक वारी गंदे नाले विच कटोरा डिग पया, सुबाविक ही गुरु जी ने दोहां पुतरां, बाबा शिरी चांद जी, ते बाबा लक्षमी चांद जीनू कडण दी आग्या देती, उना कानम रोड देते, पिठा मोड लेइना, पाई लेहना जीनू जदो कटोरा कडण दी, आग्या होई, ताओ गंदे टोय विच वाड के कटोरा बाहर कड़ गुर नानिक देव जी, देख रहे सान के, सुन्दर कटोरे, गंदे नालेयां ते टोयां विच डिगे होई रोल रहे हान, हर कोई देखदा है, पर विच वाड के कोई कड़न लेतियार नहीं, गुरु जो सबदा पला मनाईदा है, ओदा फार्ज है, आपों लिपड के वी, दूजे दा कलियान करे, पाई लेहना जी इस पार्ख विच पूरे उतरे, फिर स्यार दी रुते, बारिश विच ही, तरम साल दी कांदनू, जो टाठ गई सी, उस समय गुरु जी ने उसारन लेके है, तरम वी ऐसा है कि, जे इस विच रता को तिल दे दिती जाए, ता शेती ही तरम अतरम जाकु तरम बन जानदा है, तठे तरम ते तरम साल नू समय जिर उसारन ते सवारन दी लोड है, गुरु जी ए ताक रहे सान के, जिस ते जिम्मेवारी पैनी है, वो तत पर है के नहीं, पाई लेहना जी उस विच भी पूरे उतरे, शिरी करतार पुर्च एक को वेले बहुत सारी संगत आई, संगत नू वेह के, शिरी गुरु नानक देव जी ने, आपने दोहा पुत्रां, बाबा शिरी जंद ते लक्षमी दास नू कहा के, बेटा जाओ, जो नगर दियां की क्राहान, उना नू हिलूनों, ते उत्थो चंगा पोजन चड़ेगा, लेयावो, ये सुन के, दोवे हसन लगे, ते साचना मनेया, आपनी वारी ते, पाई लेहना जी, उसे समय उठ दोडे, ते किकरा नू हलूनेया, ता पात पात दियां मठ्याईना डिगिया, सारी संगत शाक के, मान विच बहुत हरान हो रही सी, पाव गुरु जी दी, कस्व मुर्दा पया दे के, सारे सिखानू केहा के, जे कर तुसी मेरे सिख होता, ए मुर्दा खावो, ए सुन के, सब ही पाज निकले, ते कहन लगे, गुरु जी ने ता आपनी बुद्धी गवाले है, पाव सठ्या गय हन, एक लेहना जी ने मन अडोल रख्या, ते गुरु जी द आग्या मान के, मुर्दा खान बैठया, देखके मान विच हैरान हो गया के, उत्थे मुर्दा नहीं सी, बलके कड़ा परशाद पयासी, हैरान हो के, गुरु जी दे पावन चरना उपर मत्था टेक्या, पाव सिखी दी पर्ख, समें पाही लेहना जी ही खरे उत्रे, सियाल दी रुते, अद्धी रात बीत चुकी सी, के गुर्णानक देव जी ने, आपने दोवे पुतना, नू केहा के, ए चादरे तो ओके लियाओ, पुत्तर सुन के केहन लगे, के हे पिता जी, तुसी आपने बुद्धी दा बाल क्योंग वालया है, की कोई अद्धी रात स समेवी कपड़े तो उदा देख्या है, जोदो ए हुकम पाई लेहना जी ने सुनया, ता उसे समे नदी किनारे पहुँचे, देख के हरान होए के, अद्धी रात समे सूरज चम करहा सी, ते लेहना जी ने कपड़े तो सुका के, गुरु जी दी पर संता प्रापत कीती, एक दिन एक बिल्ले ने एक चूही चबा के अद्धी बची होई, संगत दे नेडे सुट दिती, देख के, शिरीगुर नानक देव जी ने दोवे पुत्रानों केहा के, चूही बाहर सुट के सुफाई कर दिवो, पुत्तर कहन लगे, के होर कोई कारविच दास नहीं रहा, आसी इस सुट के आपनी सोबा क्यों गवावागे, जोदंपाई लहने जी ने होकम सुटेया, ता उसे समय चूही सुट दिती, गुरु ची दी कसवटी सही, जो शिरीगुर नानक देव जी ने लाई सी, शिरीगुर नानक देव जी ने कौतक वास्ते, एक कांसी दा कॉल, एक ग गंदे डूम विच सुट दिता, ते पुत्रा नों कहा के, इसनों काड के, ते माज सवार के, मेरे कोड लियाओ, सुनके पुत्रा ने पासा वट्या, ते आग्या नहीं मनने, गुरु जी दा इशारा पा के, उसे समय पाई लहना जी उठके, ते काड के, माज सवार के, गंदे हो गए, पर सिदक ना डुलाया, ते गुरु दी कस्वटी सही, अद्धी रात बीत चुकी सी, गुरु नानक देव जी उठके पुछन लगे, के पाई की समा होया है, बाबा बुड़ा जी ने कहा के, गुरु जी अद्धी रात बीत चुकी है, पर गुरु जी कहन ल लगे के, मेरे ख्याल अनुसारता एक पहर रात बाकी है, जदों पाई लेहना जी नुप पुछया, ता कहन लगे, साथगुरु जी जो आपनु पावे, ओ समा इस वक्त है, जेकर आप जी आखदे हो, इस समय एक पहर ही रात बाकी है, एक काल विचारा कौन है, जो आप जी जी संगत विच शोबित सान, तेक सिखने आके, एक टका पेटा चड़ाई, उसे टके नो ही हाथ विच लेके, गुरु जी सिखा, पुत्रा नो पुछन लगे, के मेरे हाथ विच क्या है, ता साब ने कहा के, आप जी दी मुठी विच एक टका है, आपनी वारी पाई लेहना जी कहन लगे, के तिन्ना लोका दे राजन, दास क्या क्या गिंड सकदा है, ऐसी कहडी वस्तु है, जो आप जी दे हाथ विच नहीं, पाव सारा जग्द ही आप जी दे हाथ विच है, जग्द विच सब तो चंगी गुरु दी सेवा है, ऐसी कहडी वस्तु है, जो गुरु स सेवा करके नहीं मिल दे गुरु सेवा तों सब तों विकार टल दे हन ते सुख शांती ते ज्यान हिर्देच ओंदा है ये बंदे चार पदार्त तरम अर्थ काम ते मोख सेवा तों प्राप्त हुंदे हन पर्मानादती प्राप्ती करके आपने नेजस रूप्च समा जाईदा है शिदी गुर नानक देव जी दे चरनादी सेवा पाई लहना जी ने कीती आते गुर्ता गद्धी प्राप्त करके गुरु पद पाया जेकर तुहानू साधी ये वीडियो पसांत आई तेसनु वाद तो वाद लाइक शेर आते सब्सक्राइब करें वाहिगुर जी का खाल साधा वाहिगुर जी की बते